आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप सिर्फ तीन से चार चीज़ों से इजीली बना लोगे। इस रेसिपी का नाम है til mungfali barfi. ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। साथ ही इसमें हमने जो भी चीज़ें यूज़ करी हैं, वो सारी चीज़ें खाने से हमारी हड्डियाँ भी मजबूत रहती हैं। साथ ही जिसको कमर दर्द की तकलीफ़ है, उनको तो ये ज़रूर खाना चाहिए, बहुत फ़ायदेमंद होता है। आप रोज़ बच्चों को एक गिलास दूध के साथ इसका एक टुकड़ा ज़रूर दें, जिससे बच्चों को बहुत फ्रेश फील होता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं कि हमें यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें चाहिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर तिल लिए हैं। वज़न से ये तिल डेढ़ सौ ग्राम है और मैंने यहाँ पर काले और सफ़ेद दोनों तिल का यूज़ करा है। अगर आपके पास काले ही तिल हों तो आप वही यूज़ करें या सफ़ेद ही तिल हों तो आप वाले यूज़ करें। ऐसा कुछ नहीं है कि आपने काला ही यूज़ करना है या सफ़ेद ही यूज़ करना है। जो आपके पास हो आप वाला तिल लीजिए। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं डेढ़ सौ ग्राम कच्ची मूंगफली। तिल और मूंगफली आपको किसी भी मार्केट में इजीली मिल जाएंगी। अगर नहीं मिलती है तो आप इन्हें ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। उनका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी अगर आपको नहीं मिलते हैं तो। अब मैंने यहाँ पर लिया है 300 ग्राम गुड़, जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है क्योंकि हम इसे मेल्ट करेंगे तो मेल्ट करने में ना इजी रहता है। अगर हम इसे ऐसे बारीक कट कर लेते हैं तो हम इस बर्फ़ी को बिल्कुल हेल्दी वर्जन में बनाने वाले हैं, इसीलिए मैंने गुड़ का यूज़ करा है। आप चाहें तो इसकी जगह पे चीनी का यूज़ भी कर सकते हैं। अब गैस में रखा है मैंने एक पैन और उसमें मैं डाल दूंगी यहाँ पर तिल। पहले आप पैन को अच्छे से गर्म होने दें। जब पैन अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद आपने इसमें तिल को डालना है और गैस की फ्लेम को लो कर देना है, क्योंकि अगर हम तिल को हाई फ्लेम पे ऐसे रोस्ट करेंगे तो ये जल जाएंगे और ये बिल्कुल काले हो जाते हैं और फिर तो इस मिठाई में कड़वापन ही आएगा। इसलिए आप गैस की फ्लेम को लो करें और आराम से पाँच से छः मिनट तक इसको अच्छे से रोस्ट करें। अच्छा, आप चेक कैसे करेंगे कि ये तिल रोस्ट हो चुके हैं या नहीं हुए हैं, वो सारी चीज़ें अभी मैं आपको बताऊंगी धीरे-धीरे। अच्छा, ठंडों में ना आप लोगों ने तिल को अपनी डाइट में ज़रूर ऐड करना चाहिए, चाहे आप उसे कैसे ही ऐड करें। या तो आप तिल के लड्डू बना लें या बर्फ़ी बना लें या आप til gud chikki बना लें। मैंने अभी आपके साथ रिसेंटली एक til gud chikki की रेसिपी शेयर की है, आप उसे भी विजिट कर सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एंड स्क्रीन में दोनों में दे दूंगी। तिल को रोस्ट करते हुए मुझे पूरे छः मिनट हो चुके हैं और इस टाइम पे आप देख रहे होंगे कि जो वाइट वाले तिल हैं वो हल्के हल्के आपको गोल्डन दिख रहे होंगे और अगर आप ब्लैक वाले तिल का ही यूज़ कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि ये हल्के हल्के चटकने स्टार्ट हो जाते हैं और थोड़े से फूल भी जाते हैं। इसका मतलब ये अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो आप इसे एक ऐसी प्लेट में निकाल लें ताकि ये ठंडे हो जाएं।
तब तक हम उसी पैन में मूंगफली को रोस्ट करेंगे। मूंगफली को भी हमने लो फ्लेम पे लगातार रोस्ट करते रहना है ताकि मूंगफली जले नहीं और इसका जो कच्चापन है वो भी निकल जाए। आप यहाँ पर पहले से भुनी हुई मूंगफली का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा वो नमक वाली नहीं होनी चाहिए। जो मूंगफली होती है ना, उसमें हल्का हल्का नमकीनपन होता है, वाली मूंगफली आपने बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है। आप जब लगातार इसको ऐसे चलाते रहेंगे, आप देखेंगे कि इसका जो ऊपर का छिलका है ना, वो धीरे धीरे निकलना स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब हमारी जो मूंगफली है वो रोस्ट होना स्टार्ट हो गई है और इसमें हल्का हल्का आपको सुनहरा कलर दिख रहा होगा। तो इससे ज़्यादा आपने इसको बिल्कुल रोस्ट नहीं करना है। ये अच्छे से रोस्ट हो चुकी है तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। देखिए, अगर आप नोटिस कर पा रहे हैं तो हल्के हल्के गोल्डन डॉट्स दिख रहे होंगे आपको इसमें। अब यहाँ पर एक मिक्सर ग्राइंडर ले लेंगे हम और जो तिल हमने रोस्ट करके रखे थे वो अब अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो तिल को हम इस जार में डाल देंगे और हमने इसको पल्स मोड में पीसना है, यानी कि पहले चलाना है, रुकना है, चलाना है, रुकना है। इससे क्या होगा, इसमें एक दरदरा टेक्सचर आएगा। बिल्कुल बारीक नहीं करना है हमने। ऐसे जो दरदरा इसका टेक्सचर होता है ना, वो बहुत ही बढ़िया लगता है। अच्छा, मैंने यहाँ पर जो काले तिल डाले थे उसकी वजह से ये पूरा काला हो गया है। अगर आप वाइट तिल का ही यूज़ करोगे तो ये पूरा वाइट होगा। अब उसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और जो मूंगफली मैंने रोस्ट करी थी उसका मैंने ऊपर का हल्का हल्का छिलका निकाल लिया है। आप ऐसे हाथ से मसलेंगे तो वो इजीली निकल जाता है उसका छिलका। और मूंगफली को भी हम पल्स मोड में पीस के रेडी कर लेंगे। इसको भी हमने ज़्यादा बारीक नहीं करना है, क्योंकि जो मूंगफली के छोटे छोटे टुकड़े अगर मुंह पे लगते हैं ना तो वो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसको भी अभी हम साइड रखते हैं। अब उसी पैन को दोबारा लेंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच घी। घी जैसे हल्का सा मेल्ट हो जाए, जो गुड़ हमने कट करके रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम पे हमने मेल्ट करना है। कोई पानी वगैरह डालने की आपको ज़रूरत नहीं है इसमें, ये बिना पानी के ही अच्छे से मेल्ट हो जाता है। धीरे धीरे आप इसे चलाते रहेंगे, ऐसे प्रेस करते हुए गुड़ को, तो ये आराम से जल्दी से मेल्ट हो जाता है। अगर आप यहाँ पर चीनी भी ले रहे हैं तो चीनी को भी आपने लो फ्लेम पे ही मेल्ट करना है। अगर आप देखना चाहते हैं कि चीनी को लो फ्लेम पे कैसे मेल्ट करें तो जो मैंने आपके साथ तिल चीनी वाली चिक्की की रेसिपी शेयर की थी आप उसे चेक कर सकते हैं। उसमें मैंने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बताया है। अब देखो गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है और मैंने इसको दो से तीन मिनट तक अच्छे से और पका लिया है। जब इसमें ऐसा झाग आने लग जाए ना गुड़ में, तब आपने इसमें पीसे हुए तिल और पिसी हुई मूंगफली को डाल देना है और जल्दी से इसको मिक्स कर लेना है, क्योंकि गुड़ को हमने ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। जैसे ही गुड़ मेल्ट हो जाए, उसके एक दो मिनट बाद ही आपने इसमें डायरेक्टली इसको डाल देना है। अगर गुड़ आपका ज़्यादा ओवर कुक हो जाएगा तो फिर आपकी बर्फ़ी बिल्कुल पत्थर की तरह बनेगी। इसलिए ध्यान रखिए इस बात का। अब देखिए मैंने फटाफट से इसको मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम को अब मैंने ऑफ़ कर दिया है और इसको ऐसे ही मैं थोड़ा सा हल्के हाथों से चलाते रहूँगी। और देखो ये पैन को भी अच्छे से छोड़ने लग गया है ताकि ये ज़्यादा पक ना जाए, इसलिए मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। ये बिल्कुल रेडी है सेट होने के लिए। अगर ज़्यादा देर ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये फिर पैन में ही सेट हो जाएगा। यहाँ पर मैंने एक प्लेट को पहले ही घी से ग्रीस करके रख लिया था ताकि जैसे ही मैं उसको गैस में से निकालूं, हाथों हाथ मैं इस प्लेट में इसको ट्रांसफ़र कर लूँ, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि ये थोड़ी देर में ही पैन में ही सेट होने लग जाता है। तो फटाफट से आप इसे एक ऐसी प्लेट में या अगर आपके पास बर्फ़ी ट्रे है तो उसमें सेट कर लीजिए। और ऊपर से आप इसको बिल्कुल इक्वल कर लीजिए। एक चम्मच ले लीजिए और उसमें हल्का सा घी लगा लीजिए। उसके बाद आप इसे इक्वल करके दो तीन बार ऐसे टैप कर लीजिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। अब इसको थोड़ा सा गार्निश करने के लिए मैं इसके ऊपर से डाल रही हूँ खरबूजे के बीज। आप चाहें तो कटे हुए बादाम, काजू, पिस्ता जो आपके पास हो वो इसमें डालें या आप इसे ऐसे भी छोड़ सकते हैं। लेकिन मेरे को ऐसे गार्निश करके थोड़ा सा पसंद है तो मेरे पास खरबूजे के बीज थे तो वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। हल्के हाथों से इसे प्रेस कर लेंगे ताकि ये मिठाई में अच्छे से सेट हो जाए। और अब आप इसको ऐसे ही किचन प्लेटफॉर्म में छोड़ दें ताकि ये थोड़ा सा सेट हो जाए और उसके बाद हम इसमें कट्स लगाएँगे, क्योंकि जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी उसके बाद इसमें कट्स लगाना बहुत मुश्किल होगा। तो 20 मिनट के लिए मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी और उसके बाद इसमें कट्स लगाएँगे। तो इसको ऐसे ही रखे हुए पूरे 20 मिनट हो चुके हैं। ऊपर से ये अच्छे से सेट हो चुकी है। तो फटाफट से इसमें कट्स लगा लेते हैं। अब ये कुछ ज़्यादा ही सेट हो चुकी है, इसलिए आप इसे 20 मिनट मत रखिएगा। 20 मिनट से थोड़ा सा कम, यानी कि 15 मिनट के आसपास आप इसे चेक कर लें और अपने मन चाहे तरीके से इसमें कट्स लगा लें। तो मैंने इसमें अच्छे से कट्स मार्क लगा लिए हैं और अब मैं इसको एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और तब तक ये ठंडा भी हो जाएगा। इसको फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक घंटा हो चुका है और ये अच्छे से सेट भी हो चुकी है। तो हमने जो इसमें कट्स मार्क लगाए थे ना, उनमें हम एक बार दोबारा से नाइफ चला लेंगे और फिर हम इसके पीसेस ऐसे इजीली निकाल लेंगे। नीचे हमने प्लेट में घी लगाया था, जिसकी वजह से ये बड़े ही आसानी से निकल जाती है और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहे हैं। बहुत ही बढ़िया इनमें लेयर्स भी आई हुई हैं। आप इस बर्फ़ी को ज़रूर ट्राई करें। इस बर्फ़ी को बनाने में हमें सिर्फ़ तीन चीज़ें लगी थी और बहुत ही आसानी से ये बन भी गई थी। इस बर्फ़ी को आप 20 से 25 दिनों तक ऐसे ही किचन प्लेटफॉर्म में रख के स्टोर भी कर सकते हैं और फ्रिज में तो आप इसे एक से दो महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। लेकिन अगर बच जाए तो, क्योंकि बर्फ़ी होती इतनी अच्छी है।
एक खाओ तो फिर दोबारा खाने का मन करता है, फिर दूसरी खाओ तो फिर दोबारा खाने का मन करता है। तो बर्फ़ी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आप इस बर्फ़ी को पहली बार भी बनाएंगे तो जो जो मेजरमेंट और जिस तरीके से मैंने आपको बताया है तो उस तरीके से ये पहली बार में ही आपकी बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगी। आपको कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होगी इसको बनाने में। और फिर भी अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, हो सके तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ भी इस रेसिपी को शेयर करना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, happy cooking.